नमस्कार मेरे सारे दोस्तों को स्वागत है आपका आज की वीडियो में। lady_hardinge मेडिकल कॉलेज की तरफ से वैकेंसी की notification निकाली गई है, जिसके बारे में आज आपको मैं जानकारी दूंगा। ये जो वैकेंसी है ये nursing attendant की पोस्ट के ऊपर निकाली गई है। अगर आप इस पोस्ट पर अप्लाई करना चाहते हैं तो आपने 10वीं क्लास पास कर रखी होनी चाहिए किसी भी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड से। उसी के साथ में आपके पास फर्स्ट एड सर्टिफिकेट होना चाहिए जो कि रिकॉग्नाइज्ड होना चाहिए सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट से। और साथ ही में आपको एक्सपीरियंस होना चाहिए मिनिमम 50 बेड वाले हॉस्पिटल के अंदर काम करने का, तब आप एलिजिबल रहेंगे nursing attendant की पोस्ट पे अप्लाई करने के लिए। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी देखें तो टोटल 35 वैकेंसी इस पोस्ट के ऊपर निकाली गई है। आप देख सकते हैं कि कौन-कौन सी कैटेगरी के अंदर कितनी वैकेंसीज निकाली गई है। पे स्केल की बात करें तो इसके अंदर आपका जो पे स्केल रहेगा वो लेवल 1 का रहेगा, जिसके अंदर आपको 18,000 से 56,900 तक का आपके इसके अंदर पे स्केल रहेगा। और 18 से 27 साल तक के जो भी कैंडिडेट है वो एलिजिबल रहेंगे इस पोस्ट पर अप्लाई करने के लिए। और साथ ही में इसके अंदर एज सिलेक्शन भी दिया गया है। और ये जो इनके द्वारा वैकेंसी निकाली गई है ये रेगुलर बेसिस के ऊपर निकाली गई है। आगे बात करते हैं आपके सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में, तो इसके अंदर आपका जो सिलेक्शन होगा वो आपके रिटन एग्जाम के बेसिस के ऊपर लिया जाएगा। उससे रिलेटेड जो भी अपडेट है वो इनके द्वारा आपको दे दिया जाएगा, या तो इनकी Official Website पे, नहीं तो आपके ईमेल के ऊपर अपडेट दे दिया जाएगा। तो अगर आप इस वैकेंसी को अप्लाई करते हैं तो समय समय पर इनकी Official Website पर विजिट करते रहे। और साथ ही में जो आप इस वैकेंसी को अप्लाई करेंगे तो आपको वैलिड ईमेल आईडी आपको आपकी फिल करनी है। आगे बात करते हैं एप्लीकेशन फीस के बारे में, तो जो भी कैंडिडेट जनरल और ओबीसी कैटेगरी के अंदर आते हैं उनको तीन सौ रुपये एप्लीकेशन फीस की पेमेंट करनी होगी। और जो कैंडिडेट अदर कैटेगरी के अंदर आते हैं उनको एप्लीकेशन फीस के अंदर छूट भी दी गई है। आगे बात करते हैं इस वैकेंसी की एप्लीकेशन फीस की पेमेंट कैसे करनी है आपको। ये जो आप एप्लीकेशन फीस की पेमेंट करेंगे ये आपको bharatkosh dot G O V dot in इस पोर्टल के ऊपर जाके आपको एप्लीकेशन फीस की पेमेंट करनी है। ये जो आप एप्लीकेशन फीस की पेमेंट करेंगे ये आपको ऑनलाइन करनी है। एप्लीकेशन फीस की पेमेंट कैसे करनी है उसके लिए इनकी notification के अंदर पेज नंबर जो 7 है आप उसको देख सकते हैं। उसके अंदर बताया गया है कि कैसे आपको एप्लीकेशन फीस की पेमेंट करनी है। आगे बात करते हैं इस वैकेंसी को आपको अप्लाई कैसे करना है। इस वैकेंसी को आपको ऑफलाइन अप्लाई करना है। ऑफलाइन अप्लाई करने के लिए इसका जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसका जो लिंक है वो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। सिंपली आपको डिस्क्रिप्शन में जाके इसके Application Form को डाउनलोड करना है, उसके बाद उसको फिल करना है। बेसिक इन्फॉर्मेशन इसके अंदर पूछी गई है आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन और आपके बायोडाटा से रिलेटेड जो आपको इसके अंदर फिल करनी है। उसके बाद आपको आपकी एक पासपोर्ट साइज लेटेस्ट फोटो को आपको यहाँ पे अटैच कर देनी है। उसके बाद आपको उसके ऊपर क्रॉस साइन कर देना है। उसके बाद आपके जो सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स है उसकी फोटो कॉपीज को आपको सेल्फ अटैच करके इस Application Form के साथ अटैच करना है। और साथ ही में जो आप एप्लीकेशन फीस की पेमेंट करेंगे उसकी जो रिसिप्ट है उसको Application Form के साथ अटैच कर देनी है। और साथ ही में आपको आपके घर का एक एड्रेस लिखा हुआ लिफाफा भी एनवलप के अंदर डाल देना है Application Form के साथ। और साथ ही में जो आप एनवलप यूज करेंगे, उस एनवलप के ऊपर आपको लिखना है application for the post of, और जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं उस पोस्ट का आपको नाम लिख देना है। उसके बाद आपको ये जो एड्रेस दिख रहा है director LHMC and SSKH Shaheed Bhagat Singh Marg new Delhi, इस एड्रेस पे आपको बाय पोस्ट कर देना है। रजिस्टर पोस्ट या स्पीड पोस्ट के माध्यम से आप इस वैकेंसी को अप्लाई कर सकेंगे। बात करते हैं लास्ट डेट के बारे में, तो ये जो वैकेंसी इनकी Official Website पे पब्लिश हुई थी वो हुई थी 15 फरवरी 2021 को। तो आपको 30 दिन के अंदर इस वैकेंसी को ऑफलाइन अप्लाई करना है। और जो कैंडिडेट इस वैकेंसी को असम, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड, त्रिपुरा और जो स्टेट इनके द्वारा बताया गया है, अगर आप इन स्टेट से इस वैकेंसी को अप्लाई कर रहे हैं तो आपको सैंतीस दिन के अंदर इस वैकेंसी को ऑफलाइन अप्लाई करना है। और अगर आप एलिजिबल है इस वैकेंसी को अप्लाई करने के लिए तो उससे पहले एक बार आप इसकी notification को अच्छे से रीड कर ले। notification का जो लिंक है वो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। और अगर आपका इस वैकेंसी से रिलेटेड कोई भी question या डाउट है तो आप मुझसे नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं। और ऐसे ही गवर्नमेंट और प्राइवेट जॉब्स की डिटेल टाइम टू टाइम जानने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much.